सही है चलिए तो एक क्लास हुई थी, डेमो क्लास थी वो, जिसमें कुछ पूछा था। अच्छा क्लास कितने क्लास में ऐसे कितने लोग हैं जिनका पहला दिन है आज, फ़र्स्ट डे है, वो हाथ खड़ा करिए पहले दिन वाले। ठीक है भाई। तो एक क्लास हुई थी डेमो डेमो क्या था कि कुछ एक दो मुझे टॉपिक बताए थे, वो मैंने क्लियर करे थे डेमो में। और आज मैं शुरुआत कर रहा हूँ पहली क्लास से, यानी INDIAN GEOGRAPHY की पहली क्लास है। नोट्स कौन से लेने हैं क्लास के बाद में मैं आपको बताऊँगा कैसे क्या है नोट्सों का और क्या सिस्टम है। फिलहाल पहला चैप्टर जो है वो है आपका भारत का विस्तार। यानी सबसे पहले तो आपको यही समझना पड़ेगा ना कि जो इंडिया है, भारत, भारत का भौगोलिक विस्तार क्या है। भारत का भौगोलिक विस्तार, भौगोलिक विस्तार, भौगोलिक विस्तार का मतलब आप लोग समझ रहे हैं, यानी कहाँ से कहाँ तक फैला हुआ है, किस महाद्वीप में है, अक्षांशीय विस्तार क्या है, ठीक है, देशांतरीय विस्तार क्या है, वो सब चीजों के बारे में चर्चा करनी है। तो सबसे पहले बात मैं आपसे कर लेता हूँ कि किस तरीके से भारत है और कहाँ पर है। देखिए, सामान्य तौर पर अगर आप वर्ल्ड मैप को देखेंगे तो वर्ल्ड मैप में आपको कुल मिलाकर के सात महाद्वीप दिखाई देते हैं। इन सात महाद्वीप में एक हो गया उत्तरी अमेरिका महाद्वीप। इस उत्तरी के उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में कनाडा हो गया, यूएसए हो गया, मैक्सिको हो गया, ये वाले देश विद्यमान है यहाँ पर, ये ये यहाँ पर हो गया आपका कनाडा, यूएसए और मैक्सिको, ये उत्तरी अमेरिका है, नॉर्थ अमेरिका। और उसके नीचे आएँगे तो यहाँ पर है ये साउथ अमेरिका, जिसमें कई सारे देश हैं, ठीक है, कोलंबिया है, वेनेजुएला है, गुयाना है, सुरीनामा है, फ्रेंच गुयाना है, चिली है, अर्जेंटीना है, पेरू है, इक्वाडोर है और उरुग्वे, पराग्वे जैसे देश हैं। इधर देखोगे तो अफ्रीका है, ठीक है, अफ्रीका में भी कई सारे देश हैं, जैसे ट्यूनीशिया हो गया, नाइजर हो गया, नाइजीरिया, अल्जीरिया, मोरक्को हो गया, ठीक है, लाइबेरिया, मोनेरोविया, मतलब काफी सारे देश हैं। नीचे देखोगे घाना है, टोगो है, बेनिन है, देखें यहाँ पर जिन्होंने मैपिंग पढ़ी होगी वो जानते होंगे। ये यूरोप हो गया। देखिए यूरोप और एशिया आपस में जुड़ा हुआ है, यानी ये पूरा एक ही महाद्वीप है। इसमें ये वाला जो है वो आपका यूरोप है और ये वाला जो है वो एशिया है, और एशिया में ये है इंडिया, यानी ये है भारत। अभी सामान्य तौर पर आप अगर भारत को देखें तो आपको समझ में आएगा कि भारत के उत्तर में यहाँ पर हिमालय पर्वत है, यहाँ उत्तर में हिमालय पर्वत है इस तरीके से।
और बाकी आप अगर नीचे की ओर देखें तो तीन साइड आपको जो है वो जल दिखाई देगा, यानी यहाँ पर भी पानी है, यहाँ पर भी पानी है और यहाँ पर भी पानी है। ये तीन जगह पर पानी है। ऐसा क्षेत्र जिसके तीन जगह पानी होता है, यानी तीन और पानी होता है, उसे आप कहते हैं प्रायद्वीप। ठीक है, प्रायद्वीप, ध्यान रखिएगा, जिसके चारों ओर पानी हो। फॉर एग्जाम्पल के लिए, जैसे यहाँ पर एक देश है जिसका नाम है मेडागास्कर। अब मेडागास्कर के चारों ओर आपको क्या दिखाई देगा? पानी दिखाई देगा, चारों ओर इसके पानी है। चूँकि इसके चारों ओर पानी है इसलिए ये एक क्या है? द्वीप है, ये एक आइलैंड है। ऐसे ही यहाँ पर ग्रीनलैंड आपने देखा होगा, नाम सुना होगा, इसके भी चारों ओर पानी है, तो ये एक आइलैंड है। आइलैंड और पेनिनसुला में अंतर होता है। आइलैंड वो होता है जिसके चारों ओर पानी हो, और पेनिनसुला वो होता है जिसके तीन ओर पानी हो और एक और स्थल हो। आप देखिए ना, भारत, इंडिया, इंडिया के एक और क्या है? हिमालय, यानी स्थल है। और नीचे की ओर देखोगे तो यहाँ पर पानी है, बेसिकली हिंद महासागर आपको दिखाई देगा, इधर भी आपको पानी दिखाई देगा, अरब सागर दिखाई देगा, इधर देखोगे तो आपको बंगाल की खाड़ी दिखाई देगी। ठीक है, अगर आप भारतीय पुराण देखोगे तो उसमें भारत की स्थिति को इसी तरीके से लिखा गया है कि उत्तरम यद समुद्रस्य, समुद्र के उत्तर में, उत्तरम यद समुद्रस्य हिमादस्य दक्षिणम, हिमालय के दक्षिण में, तदनाम भारतवर्ष है, उसका नाम भारतवर्ष है, और भारतीय यत्र संतति, यानी यहाँ रहने वाले जो लोग हैं वो भारतीय कहलाते हैं। ठीक है, तो अवस्थिति है ये। अभी सामान्य तौर पर अगर आपको किसी क्षेत्र की अवस्थिति को जानना है तो उसके लिए आपको जानना पड़ता है कि वो क्षेत्र किस अक्षांश पर है और किस देशांतर पर है। अक्षांश और देशांतर, यानी एक एड्रेस बताने का तरीका जो हो गया वो तो सीधा सीधा ये हो गया। मैं कहूँ बताइए भारत कहाँ पर है, तो आप कहेंगे भारत हमारी पृथ्वी पर जो एक सबसे बड़ा महाद्वीप है जिसे एशिया महाद्वीप कहते हैं, उस एशिया महाद्वीप के दक्षिण में अवस्थित है, जिसके उत्तर में हिमालय है और दक्षिण में हिंद महासागर सागर है, पूरब में बंगाल की खाड़ी है, पश्चिम में अरब सागर है। एक तरीका तो ये हो गया। लेकिन ये जो तरीका है ना, ये बिलोंग्स टू वाला है, यानी अगर किसी को एशिया ना पता हो, किसी को बंगाल की खाड़ी ना पता हो, हिंद महासागर ना पता हो, हिमालय ना पता हो, तो वो भारत तक नहीं पहुँच सकता। तो दूसरा तरीका होता है सीधा लोकेशन।
यानी अक्षांश और देशांतर बता दो, सीधा अक्षांश और देशांतर पर पहुँच जाएँगे तो उस स्थान पर पहुँच जाएँगे। जी, बैठिए। तो इधर से कोई नहीं होता है, ठीक है। तो अक्षांश और देशांतर ये दूसरा तरीका होता है। अब अक्षांश और देशांतर का क्या तरीका होता है, इस बात को आप समझिए। देखिए जो अक्षांश है और देशांतर है, ये चैप्टर हम पढ़ते हैं वर्ल्ड ज्योग्राफी में, यानी इसको हम INDIAN GEOGRAPHY में नहीं पढ़ते। लेकिन चूँकि मुझे भारत की स्थिति समझानी है, भारत है कहाँ पर, उसके लिए अक्षांश और देशांतर तो समझाने पड़ेंगे। अभी देखिए पृथ्वी जो है वो आप, आप भी जानते हैं कि पढ़ने के लिए तो हम पृथ्वी को कैसे पढ़ते हैं कि पृथ्वी गोल है। हालाँकि पृथ्वी गोल नहीं है, पृथ्वी का आकार गोल नहीं है। पृथ्वी का जो आकार है उस आकार को कहते हैं पृथ्वी आकार। फॉर एग्जाम्पल मैं आपसे बोलूं कि मेरे को बताओ अंडे का आकार कैसा होता है? गोल होता है, अंडाकार होता है। बेलन का आकार कैसा होता है? शंकु का आकार कैसा होता है? शंकु आकार होता है। यानी ये अपने आप में एक आकार है। ऐसा ही पृथ्वी का आकार कैसा है? पृथ्वी आकार। वो अपने आप में एक आकार है, उसे आप ये ना कहें वो अंडाकार है। अंडाकार अपने आप में एक अलग आकार है। तो ऐसे ही पृथ्वी का आकार कैसा है? वो पृथ्वीकार है, जिसे जियोड कहते हैं हम लोग। जिसे क्या कहा जाता है? जियोड कहते हैं, यानी पृथ्वी आकार। जियोड अपने आप में, जियो का मतलब पृथ्वी से होता है, वो जियो से निकला हुआ है जियोड। तो ऐसा आकार जो पृथ्वी के समान हो उसे कहते हैं जियोड। अभी देखिए सामान्य तौर पर हम मानते तो यही है ना कि पृथ्वी जो है वो आपकी गोल है। अब देखिए जो पृथ्वी है जो कि गोल है, सामान्य तौर पर वैसे गोल है नहीं, वैसे उसका आकार जियोड है, लेकिन मानने के लिए तो हम गोल ही मानते हैं ना। तो हमारी पृथ्वी पर किसी भी स्थान की लोकेशन को देखने के लिए एक मैकेनिज्म डेवलप हुआ, जिसमें यह सोचा गया कुछ भूगोलवेत्ताओं के द्वारा कि क्यों ना हम एक काम करें, हम पृथ्वी को इस तरीके से बीच में एक रेखा खींच दें। अब पृथ्वी पे तो आप नहीं खींच सकते ना, आप सोचे कि पृथ्वी पे जाएँ और जाने के बाद हल लेकर के एक लाइन खींच दे, पृथ्वी पे तो पॉसिबल नहीं होगा। ये पृथ्वी की बात नहीं चल रही है, ये बात चल रही है पृथ्वी जैसे ग्लोब की। यानी आपने पृथ्वी के समान ग्लोब बना लिया और इस ग्लोब पर आपने बिल्कुल बीच में एक रेखा ऐसे गोल खींच दी और इसको आपने नाम रख दिया भूमध्य रेखा। और भूमध्य रेखा आपने इसका नाम इसलिए रख दिया क्योंकि आप जानते हैं कि ये रेखा इस पूरी पृथ्वी को दो भागों में बांट रही है। एक ऊपर वाला भाग जिसे हम कह देंगे उत्तरी गोलार्ध और एक नीचे वाला जिसे हम कह देंगे दक्षिणी गोलार्ध। यानी बीच वाली रेखा ने दो भागों में बांट दिया इस पृथ्वी को। पृथ्वी को लिया हमने ऐसे, पृथ्वी को नहीं ले सकते, ग्लोब को लिया, बीच में एक रेखा खींच दी। ये रेखा नहीं है, एक वृत्त है। और इससे दो भाग हो गए, एक ऊपर वाला और एक नीचे वाला। ऊपर वाला उत्तरी गोलार्ध और नीचे वाला दक्षिणी गोलार्ध। अब हमने कहा कि ठीक है, हम क्या करते हैं अब? एक एक डिग्री से एक एक रेखा और खींच देते हैं। अब पहले डिग्री बताता हूं मैं आपको कैसे। यहां से एक डिग्री, फिर ऐसे करके दो डिग्री, तीन डिग्री, चार डिग्री, यहां पर 45 डिग्री आएगा या नहीं आएगा? 45। और यहां पर कौन सा आएगा? 90। ये तो समझ में आएगा। यानी एक दो तीन चार पांच छह करते करते कितना हो जाएगा? 90 हो जाएगा। तो हमने कहा हम एक एक डिग्री के अंतर से क्या कर देते हैं, कुछ और रेखाएं और खींच देते हैं। तो हमने क्या करा, एक डिग्री नापा और यहां पर एक डिग्री नापा, जहां आया एक रेखा और खींच दी, फिर दो वाले पर खींच दी, फिर तीन वाले पर खींच दी, फिर चार वाले पर, फिर पांच वाले पर एक रेखा, फिर छह वाले पर, फिर सात, और ऐसे करते करते हम लोगों ने रेखा खींचते चले गए। टोटल रेखा कितनी खींच दी हम लोगों ने जीरो के बाद में? आप कहेंगे एक दो तीन चार पांच, टोटल कितनी हो गई? 90। 90 रेखाएं खींचेंगी या नहीं, मेरे को इसका जवाब दीजिए आप। खींचेंगी ना 90 रेखाएं? सेम हमने नीचे भी यही किया, एक अंश, दो अंश, तीन अंश, चार अंश, और ऐसे करके हम लोग नीचे भी खींचते चले गए, एक दो तीन चार पांच, इस तरीके से खींचते हम लोग चले गए। तो नीचे भी कितनी खिंच जाएंगी कुल मिलाकर के? 90 रेखाएं नीचे भी खिंच जाएंगी। सामान्य तौर पर कुछ भूगोलवेत्ताओं के द्वारा यह मैकेनिज्म डेवलप किया गया। उन्होंने कहा कि जो हमारी पृथ्वी है, इस पृथ्वी में हमने एक रेखा तो बीच में खींच दी जीरो डिग्री वाली, फिर ऊपर एक डिग्री, दो डिग्री, तीन डिग्री के ऐसे करके खींच दी, टोटल कितनी? 90। नीचे भी कितनी हो गई? 90। ऐसी वाली जो रेखा खींची पट वाली, यानी ऐसे जो रेखा खींची पट वाली, इन रेखाओं को हमने कह दिया ये सब रेखा हैं अक्षांश रेखा। ये है अक्षांश रेखा। ये अक्षांश रेखाएं हमने इन्हें नाम दे दिया। इंग्लिश में इन्हें कहा जाता है लैटिट्यूड लाइंस, यानी लेट, अब ऐसे याद करो लैटिट्यूड यानी लेटी हुई। अक्षांश रेखाओं की पहली विशेषता क्या होती है? पहली विशेषता, सबसे बड़ी रेखा कौन सी होगी? आप सोचिए कोई गोल गेंद है, उसमें आपने बीच में एक खींची, फिर ऊपर, फिर ऐसे ऊपर ऊपर ऊपर, सबसे बड़ी कौन सी होगी इसमें? बीच वाली। सबसे छोटी कौन सी होगी? जो आपने ऊपर 90 डिग्री पर, वो तो बिंदु होगा केवल एकमात्र। तो पहली विशेषता है कि सबसे बड़ी कौन सी होती है? सबसे बड़ी होती है विषुवत रेखा। अब एक कंफ्यूजन आपके मन में आ रहा होगा कि अक्षांश रेखा जो है वो हर एक नाम की दो होंगी। फॉर एग्जाम्पल मैं कहूं 45 डिग्री, तो आप कहोगे जी 45 डिग्री की दो होंगी, एक नीचे भी तो होगी, जैसे ऊपर 45 डिग्री होगी तो नीचे नहीं होगी। ये वाली मान लो 45 डिग्री की है तो यहां भी तो 45 डिग्री की होगी या नहीं? इस अंतर को खत्म करने के लिए भूगोलवेत्ताओं ने इन अक्षांशों के आगे उत्तरी और दक्षिणी लिखना शुरू कर दिया कि अगर मैं उत्तरी वाली की बात कर रहा हूं तो लिख दिया नॉर्थ, अगर मैं दक्षिणी वाली की बात कर रहा हूं तो लिख दिया साउथ। बात समझ रहे हैं या नहीं? दूसरी बात यह है, क्या ये रेखाएं हमारी पृथ्वी पे खिंची हुई हैं? नहीं, ये रेखा तो काल्पनिक है, यानी ये तो केवल हमने किसी स्थान की लोकेशन को पता लगाने के लिए किया है। फॉर एग्जाम्पल मैं कह रहा हूं कि भारत जो है वो तेईस डिग्री अक्षांश पर अवस्थित है, तो आप कहोगे तेईस डिग्री कौन सा वाला, दक्षिणी या उत्तरी? तो मैं कहूंगा उत्तरी, तो आप पहुंच जाओगे तेईस वाला ये है, इसका मतलब यहां भारत होगा कहीं। लोकेशन का पता चल रहा है या नहीं पता चल रहा है? इससे पता चल जा रहा है। अब दूसरी बात क्या आती है, मान लो भाई ये रेखाएं हैं, पृथ्वी तो इतनी बड़ी है, टोटल उसमें कितनी रेखा है? नब्बे, यानी इनके बीच की दूरी ठीक ठाक होगी, बिल्कुल ठीक ठाक है। इनके बीच की दूरी 100 किलोमीटर से ज्यादा होती है, यानी आप समझिए लगभग 111-12 किलोमीटर की दूरी होती है दो अक्षांश रेखाओं के बीच में। यानी पहले वाले के और दूसरे वाले के बीच में लगभग आप सोचिए कि 111-12 किलोमीटर की दूरी है। अब आपके मन में एक बात आएगी कि सर अगर ये बताइए कि कोई क्षेत्र ऐसा हुआ वो ना एक पर है और ना दो पर है, बीच में आ गया, अब उसकी लोकेशन कैसे बताएंगे भाई? तो उसके लिए एक काम और कर दिया गया, इन रेखाओं के बीच में फिर और रेखाएं बना दी गई और इन रेखाओं का नाम रख दिया गया मिनट, यानी इन रेखाओं का नाम रख दिया गया मिनट। तो अक्षांश रेखाओं के बीच में होती है मिनट रेखा, मिनट रेखा। बात समझ रहे हैं? फॉर एग्जाम्पल के लिए जैसे दो अक्षांश है उनके बीच में 60 मिनट रेखाएं खींच दी, तो कोई स्थान एक डिग्री और दो डिग्री के बीच में है तो ये वो सबसे इंपॉर्टेंट बात है, वो है कि नॉर्थ और साउथ, वो ध्यान रखना है वो है या नहीं, मतलब वो लगा हुआ है या नहीं है। नॉर्थ लगा हुआ है तो जीरो से ऊपर चले जाओ, और अगर साउथ लगा हुआ है तो जीरो से नीचे चले जाओ। आ रही है बात या नहीं आ रही? आ रही है। अब देखिए, अब हम भारत के बारे में अक्षांश की बात करते हैं, भारत को लेकर चलते हैं। यह है इंडिया। अभी मैंने अक्षांश की बात करी है, अभी देशांतर रेखा की बात नहीं करी है मैंने। यह है भारत। अब भारत के साथ क्या है? भारत के साथ इधर भाई, इधर अंडमान निकोबार भी तो है, वो भी तो भारत है।
अब हम अगर चेक करें कि बिल्कुल अंडमान निकोबार से होकर के कौन सी, बिल्कुल नीचे वाले भाग से होकर के कौन सी अक्षांश रेखा जारी है, तो हमें एक रेखा मिलती है। कोई बताएगा कौन सी? छह डिग्री फोर्टी फाइव मिनट, छह डिग्री फोर्टी फाइव मिनट, ये एक हमें रेखा मिलती है। ये रेखा जो है वो अंडमान निकोबार यानी सबसे दक्षिण में है, और यहां पर जो बिंदु है, जो बिंदु है, यहां पर जो बिंदु है जहां से रेखा होकर के जारी है, उसे क्या कहा जाता है? कोई नाम बताएगा उसका? क्या कहते हैं उसे? इंदिरा पॉइंट कहा जाता है। उसे कहते हैं इंदिरा पॉइंट, इंदिरा पॉइंट उसको कहते हैं। जब आप जाओगे नहीं सबसे दक्षिण में, उसके बाद फिर सागर है ये। लेकिन इसके साथ मैं क्या लगाऊं, नॉर्थ लगाऊं या साउथ? नॉर्थ। रीजन, इसका मतलब क्या हो गया? इसका मतलब सीधी सी बात हो गई कि जो विषुवत रेखा है, जीरो डिग्री लाइन है, वो इसके नीचे होगी, क्योंकि उससे ऊपर की बातें नॉर्थ होती हैं। इसके अलावा हम और ऊपर जाएं तो हमारी मुख्य भूमि आ गई। देखिए दो तरीके की भूमि होती है, एक होती है मुख्य भूमि, मुख्य भूमि ये वाली है, और ये वाली हमारी, ये क्षेत्र भी अपना है, लेकिन ये मुख्य भूमि से लगा हुआ नहीं है। अब यहां की अगर मैं बात करूं तो यहां भी एक अक्षांश रेखा जा रही है, वो है आठ डिग्री चार मिनट नॉर्थ, आठ डिग्री चार मिनट। तो आप समझिए ये वाला भाग नॉर्थ है, ये थोड़ा ऊपर आ गया ना, लगभग कितना अंतर आ गया निकल के, आप कहेंगे लगभग दो डिग्री का अप्रोक्सीमेट अंतर आ गया, दो डिग्री। यानी सबसे दक्षिणी जो अक्षांश है भारत का वो है छह डिग्री फोर्टी फाइव मिनट। और अगर मुख्य भूमि की बात करें तो कितना है आपका, आठ डिग्री चार मिनट। ऊपर जाते हैं अब हम, यहां पर जाएंगे ऊपर, बढ़ते रहिए बढ़ते रहिए बढ़ते रहिए जाते रहिए, नंबर बढ़ता चला जाएगा। फिर हम पहुंचते हैं यहां पर बिल्कुल ऊपर वाला भाग, बिल्कुल ये वाला भाग, बिल्कुल यहां पर भी एक रेखा है, यानी यहां भी एक अक्षांशीय रेखा होगी। ये कितनी है? सैंतीस डिग्री छह मिनट नॉर्थ, सैंतीस डिग्री छह मिनट नॉर्थ। और ये जिस बिंदु से होकर के जा रही है उस बिंदु का नाम है इंदिरा कॉल, इंदिरा कॉल। भारत का सबसे उत्तरतम बिंदु कौन सा है? इंदिरा कॉल। भारत का सबसे दक्षिणतम बिंदु कौन सा है? इंदिरा पॉइंट। भारत का मुख्य भूमि का सबसे दक्षिणतम बिंदु कौन सा है? कैप कैपोरिन, कैमोरिन, ठीक है, कैमोरिन बोल देते हैं, ठीक है।
तो आप सोचिए कि ये वाला भाग, ये वाला भाग, ये वो कई बार आपसे पूछ लेता है, ये वो कई बार आपसे पूछ लेगा कि भारत का सबसे दक्षिणतम बिंदु कौन सा है, और इसमें ऑप्शन में दे देगा वो इंदिरा कॉल दे देगा, इंदिरा पॉइंट दे देगा या और कुछ दे देगा। भारत का सबसे उत्तरतम पूछ लेगा वो कौन सा है। लेकिन फ़िलहाल सब कुछ छोड़ो, अभी जो आपने याद रखना है वो सब कुछ छोड़ो, ये मैं अभी आपसे डिस्कस करूँगा इंदिरा पॉइंट, इंदिरा कॉल के बारे में, लेकिन अभी मैं आपको बता रहा हूँ अक्षांश का क्या मतलब है। तो अक्षांश का मतलब ये है, बात समझ रहे हैं? ऐसे ही एक और महत्वपूर्ण अक्षांश रेखा है जो मैंने डेमो क्लास में आपसे डिस्कस करी थी, वो थी साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ। आप बताओ कहाँ से होके जाएगी? भाई आठ के तो ऊपर ही होगी, सैंतीस के नीचे होगी, यानी यहाँ से कहीं से होके जाएगी या नहीं? बिल्कुल यहाँ से होके जाएगी। तो एक साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ लाइन है जिसे आप क्या कहते हैं? कर्क रेखा कहते हैं। ट्रॉपिक ऑफ़ कैंसर कहा जाता है, यानी कर्क रेखा। और लगभग कितने राज्यों से होकर गुजरती है? आठ राज्यों से होकर के गुजरती है। ठीक है, गुजरात हो गया, राजस्थान हो गया, मध्य प्रदेश हो गया, छत्तीसगढ़ हो गया, झारखंड हो गया, बांग्लादेश हो गया, और दो और हैं पूर्वोत्तर के, जिसमें सबसे ज़्यादा आपको कंफ्यूजन होता है। कौन कौन से हैं वो जहाँ से गुजरती है? त्रिपुरा और मिजोरम। तो आठ हैं। वो सब बातें नोट्स में भी हैं और मैं आपको पढ़ाऊँगा भी, लेकिन अभी मैं आपको पढ़ा रहा हूँ अक्षांश और देशांतर। तो अक्षांश रेखाएँ क्या होती हैं? आप कहेंगे ऐसी रेखाएँ जो ऐसे खींची जाती है, उनको कहते हैं अक्षांश रेखा। अक्षांश रेखा दो प्रकार की होती हैं, एक उत्तरी गोलार्ध वाली जिनके साथ नॉर्थ लगा होता है, एक दक्षिणी गोलार्ध वाली जिनके साथ साउथ लगा होता है। नॉर्थ वाली विषुवत रेखा के उत्तर में होती है, साउथ वाली विषुवत रेखा के दक्षिण में होती हैं। अक्षांश रेखाओं के बीच की स्थिति को मिनट में दर्शाया जाता है और मिनट के बीच की स्थिति को सेकंड में दर्शाया जाता है। अक्षांश रेखाओं के बारे में तो बात हो गई। अब मैं करूँगा आपसे देशांतर रेखाओं के बारे में बात। ये क्या होती हैं देशांतर रेखाएँ? यानी ये वाली रेखाएँ क्या होती हैं देशांतर? तो देशांतर रेखाओं के साथ क्या होता है? हमने पृथ्वी ये है, अभी इन रेखाओं को भूल जाओ आप, जो हमने ऐसे खींची हैं, इन रेखाओं को आप भूल जाओ, क्योंकि ये कौन सी रेखा है? ठीक है भाई, ये देशांतर रेखा क्या होती है? जो ऐसे खींची जाती है, ऐसे, ये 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 रेखा कौन सी है? ये है देशांतर रेखाएँ। यानी देशांतर रेखाएँ इस तरीके से खींची जाती हैं।
बिल्कुल ऐसे ऐसे खरबूज की धारी हो। ठीक है, ये बॉल है, रख दी आपने, यहाँ पर एक रेखा खींच दी, एक रेखा खींच दी ऐसे, और ये रेखा रख दी नाम आपने ज़ीरो डिग्री वाला, ज़ीरो डिग्री नाम रख दिया। फिर ज़ीरो के इधर एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, नाइनटी, इक्यानवे, बयानवे, तिरानवे करते करते पीछे कौन सी आ जाएगी? वन एट्टी। तो आपने एक डिग्री की खींच दी, एक ज़ीरो डिग्री वाली, ज़ीरो डिग्री के इधर खींच दी 180 और ज़ीरो डिग्री के इधर खींच दी 180। लेकिन ध्यान रखना 180 वाली जो होती है कॉमन है, क्योंकि इधर से भी वही आएगी और इधर से भी वही आएगी। तो देशांतर रेखाएँ जो होती हैं वो ऐसे खींची जाती हैं ऊर्ध्वाधर, लंबी खींची जाती हैं। इसमें ज़ीरो वाली खींच दी और ज़ीरो के इधर और ज़ीरो के इधर, जितनी आपने ज़ीरो के इधर खींची है उनके साथ हम लिखते हैं ईस्ट यानी पूर्व, और जितनी आपने इधर खींची उनके साथ हम लिखते हैं वेस्ट यानी कि पश्चिम। तो देशांतर रेखा कितने प्रकार की होती है? देशांतर रेखा दो प्रकार की होती है, एक ईस्ट वाली और एक वेस्ट वाली। सेम ऐसे ही जैसे अक्षांश रेखा कितने प्रकार की होती है? दो प्रकार की, एक नॉर्थ वाली और एक साउथ वाली। नॉर्थ वाली कहाँ से कहाँ तक होती है? आप कहोगे एक डिग्री से लेकर के 90 डिग्री तक होती हैं नॉर्थ वाली। सेम साउथ वाली कहाँ तक होती हैं? एक डिग्री से लेकर के 90 डिग्री तक होती हैं, इतनी ही ऊपर इतनी ही नीचे। ज़ीरो वाली को हम नॉर्थ या साउथ नहीं कह सकते क्योंकि वो तो बीच में है ना, उसे कहना गलत होगा कि वो नॉर्थ है या साउथ है। देशांतर रेखाओं के साथ हम कहेंगे एक डिग्री से लेकर के 179 डिग्री तक वाली जो है वो क्या होंगी? ईस्ट होंगी। आपने कहा 180 क्यों नहीं लगाया? क्योंकि ज़ीरो वाली और उसके पीछे 180 वाली, इसे ना आप ईस्ट में रखेंगे ना वेस्ट में रखेंगे, क्योंकि ज़ीरो वाली और इसी के पीछे कौन सी आ जाएगी? 180 वाली आ जाएगी। तो इसे आप ये नहीं कह सकते कि ये ईस्ट में या वेस्ट में, क्योंकि इसके आधार पे तो ये पता चल रहा है ना कौन सी चीज ईस्ट है और कौन सी चीज वेस्ट है। तो इसलिए मैंने 179 लिखा। सेम ऐसे ही एक डिग्री से लेकर के 179 डिग्री तक कौन सी रेखाएँ होंगी? वेस्ट वाली होंगी। और ज़ीरो वाली को और 180 वाली को ना मैं ईस्ट कहूँगा ना मैं वेस्ट कहूँगा। मुझे पता है आप में से कई लोग तो चौक हो गए होंगे, जिनका फ़र्स्ट टाइम होगा, फ़र्स्ट डे होगा। अरे यार क्या पढ़ा रहे हैं बताओ, कोई मतलब है भाई? INDIAN GEOGRAPHY से पहले जब मुझे आपको विस्तार पढ़ाना है तो इन रेखाओं के बारे में भी तो बताइए, सीधा रटवा दूँ।
कि ये अक्षांश रेखा है, याद कर लो, छह डिग्री पैंतालीस मिनट, आठ डिग्री चार मिनट, अड़सठ डिग्री सात मिनट। नहीं कर सकता ना ये। पहला मेरा फ़र्ज़ है कि आपको ये तो बता दूँ ये होती क्या है। तो अभी देखो इमेजिन करो आप लोग ना, अक्षांश रेखा को। ये आपके सामने गोल पृथ्वी है, इस पर ये बीच वाली लाइन ज़ीरो डिग्री, एक डिग्री पर ये लाइन एक डिग्री नॉर्थ, दो डिग्री नॉर्थ, तीन डिग्री नॉर्थ, और ऐसे करते करते 90 डिग्री नॉर्थ। सेम ऐसे ही 90 तक साउथ हो गया। अक्षांश में तो कोई कंफ्यूजन नहीं है। भारत कहाँ है? यहाँ। क्योंकि 6 डिग्री 45 मिनट से लेकर के सैंतीस डिग्री 6 मिनट तक नॉर्थ में है। चूँकि नॉर्थ में है दोनों ही अक्षांश, इसका मतलब है हम विषुवत रेखा के ऊपर हैं। क्योंकि साउथ तो कुछ आ ही नहीं रहा, साउथ आता तो हम मान लेते हैं हम नीचे हैं विषुवत रेखा से। अब देशांतर समझो, ये पृथ्वी गोल है, हमने एक रेखा खींच दी, ये वाली ज़ीरो वाली, ये ठीक है, इसके पीछे खींच दी एक और 180 वाली आएगी पीछे। ये ना ईस्ट है ना वेस्ट है, इससे इधर वाला ईस्ट इधर वाला वेस्ट। ज़ीरो से लेके 180 तक कुल कितने डिग्री बनेंगे? आप कहोगे 179 बनेंगे ना, एक दो तीन नब्बे इक्यानवे करते करते 179। इन सबकी हमने रेखा खींच के इनके साथ लिख दिया ईस्ट। सेम इधर एक दो तीन करते करते 179, इनके साथ हमने लिख दिया वेस्ट। यानी मैं कहूँ अक्षांश रेखा होती कितनी है, आप कहोगे एक से लेके नब्बे तक तो होती हैं नॉर्थ में, एक से लेके नब्बे तक होती हैं साउथ में। कितनी हो गई? नब्बे नब्बे एक सौ अस्सी और एक जीरो वाली, तो कितनी हो गई टोटल लाइन कितनी होती है? एक सौ इक्यासी होती है। कई जगह 179 पढ़ लिया होगा आपने, वो इसलिए होता है कि 90 90 वाले को ना बिंदु माना जाता है, एक रेखा नहीं माना जाता। तो 181 में से दो अगर उन्हें आप रेखा नहीं मान रहे हो, उन्हें केवल बिंदु मान रहे हो, तो उन्हें माइनस कर दोगे तो 179 आ जाएगा। वैसे अगर उनको शामिल किया जाए तो कितनी होती है? एक सौ इक्यासी। कुल देशांतर रेखा कितनी होती है? 360। अक्षांश रेखाएँ कितनी होती हैं? एक सौ इक्यासी। बात आ रही है समझ में? ठीक है। अच्छा, मैं कुछ वो लिख रहा हूँ आपके सामने, कुछ अक्षांश रेखाएँ लिख रहा हूँ और आपके सामने कुछ देशांतर रेखाएँ लिख रहा हूँ। आप मेरे को बताना इनमें से कौन सी वाली हो सकती है, कौन सी वाली नहीं हो सकती। ठीक है, मैं लिखना शुरू कर रहा हूँ, चार चार लिख रहा हूँ, एक दो तीन चार।
130 डिग्री ईस्ट, ठीक है 95 डिग्री साउथ, ठीक है 100 डिग्री नॉर्थ, ठीक है 45 डिग्री वेस्ट। इधर लिख रहा हूँ मैं 45 डिग्री नॉर्थ, ठीक है 35 डिग्री साउथ। इधर लिख रहा हूँ मैं 280 डिग्री ईस्ट, इधर लिख रहा हूँ मैं 181 डिग्री वेस्ट। मैं इसमें पूछ रहा हूँ पहले, इन चारों में से कौन सी अक्षांश रेखा हो सकती है? कोई सी नहीं हो सकती। पहली बात, अक्षांश रेखा के साथ नॉर्थ या साउथ लगता है, यानी ईस्ट वेस्ट का तो मतलब ही नहीं है। पहले तो यह समझ जाओ, ये तो हो ही नहीं सकती, पहली चीज। दूसरी, नॉर्थ और साउथ वाली हो सकती है, लेकिन वह पिचानवे डिग्री साउथ हमें पता है 90 से ऊपर होता ही नहीं है कुछ। 100 डिग्री नॉर्थ 90 से ऊपर होता ही नहीं है कुछ, तो मामला खत्म, चारों में से एक भी नहीं हो सकती। क्लियर हुआ? देशांतर रेखाएँ हमें पता है उनके साथ क्या लगता है, ईस्ट और वेस्ट, तो ये तो खत्म है, ये भी खत्म है, ये दोनों हो सकती हैं। ईस्ट की बात करें तो हमें पता है मिनिमम नंबर वन होता है, मैक्सिमम 179 होता है, यानी ये भी नहीं हो सकती। हमें पता है मैक्सिमम नंबर 179 या 180 ले लो, चलो 180 हो जाएगी, लेकिन उसके साथ ईस्ट या वेस्ट नहीं लगाएँगे, फिर भी ये 181 है, यानी ये भी नहीं हो सकती। यानी जितनी मैंने नंबर लिखे हैं वो सब गलत हैं, अक्षांश के पॉइंट ऑफ व्यू से भी और देशांतर के से भी। तो हमेशा अगर आपसे कह दे कि कोई क्षेत्र इस अक्षांश या इस देशांतर पर है, तो पहले वो देख लेना वो अक्षांश हमारी पृथ्वी पर हो भी सकता है या नहीं हो सकता, वो देशांतर हो भी सकता है या नहीं हो सकता। ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं। वो एग्जाम में क्या दे देगा कि किसी क्षेत्र के अक्षांश और देशांतर नीचे दिए गए हैं, बताएँ इनमें से कौन सी स्थिति संभव है। अब इसमें संभव वो दे देगा आपको, तो आप देख लेना कि हाँ यार कौन सा अक्षांश सही हो सकता है, कौन सा एग्जाम्पल। जैसे मैं आपको एक क्वेश्चन देता हूं, एक क्वेश्चन मैं दे रहा हूं आपको, मैं ये कह रहा हूं भारत की स्थिति है, ठीक है, A B C D. A option आठ डिग्री चार मिनट से लेकर के, ठीक है, और सैंतीस डिग्री छह मिनट साउथ, आठ डिग्री चार मिनट साउथ से लेकर के सैंतीस डिग्री छह मिनट साउथ। आगे मैं आपको दे रहा हूं अड़सठ डिग्री सात मिनट से लेकर के, ईस्ट से लेकर के ठीक है, ये दे रहा हूँ मैं सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट ईस्ट। इसके अलावा मैंने आपको दे दिया, ये दे दिया मैंने आपको आठ डिग्री चार मिनट नॉर्थ से लेकर के, ठीक है, सैंतीस डिग्री छह मिनट साउथ। अब इसमें से मैं पूछ रहा हूँ, बताइए भारत की स्थिति क्या होगी। अभी आप में अगर दिमाग है तो आप एलिमिनेट करोगे, गलत करोगे। पहला आठ डिग्री साउथ, साउथ में तो हम है ही नहीं, यानी ये तो साउथ में तो हम हो ही नहीं सकते, तो सेम ही लिख दिया, इसकी जगह और कुछ भी नहीं हो सकता, गलत हो जाता है। यहाँ पर नॉर्थ और साउथ, साउथ में तो हम है ही नहीं ना। अब बचा एक है, इसे सही लगा दो, ये सही है, रीजन है ना, ईस्ट और वेस्ट लगा हुआ है, मतलब ईस्ट और ईस्ट लगा हुआ है, इसका मतलब है ये देशांतर दी हुई है। और क्या अड़सठ डिग्री सात मिनट पॉसिबल है? है। ये वाला पॉसिबल है? है। इसका मतलब सिंपल सी बात है, भारत की जो स्थिति दी हुई है ना, ये देशांतरीय स्थिति दी हुई है। बात समझ, मैंने पढ़ाया नहीं है, लेकिन ना पढ़ के भी आप आंसर लगा सकते थे अगर आप तीन को गलत कर देते कि यार वो तो हो नहीं सकता ना, ये हो सकता है। तो इस तरीके से किसी भी आप स्थिति को, अगर भारत की स्थिति की हम बात करें तो भारत की स्थिति यही है। मैं समझाता हूँ आपको भारत की स्थिति। अभी तक मैं अक्षांश की स्थिति तो समझा चुका हूँ आपको। ये अभी देखिए देशांतर की क्या स्थिति है। देशांतर में यहाँ से होकर के एक लाइन जा रही है पूरब में, यहाँ से ये सेम ऐसे यहाँ से होकर के एक लाइन जा रही है, ये ये एक लाइन यहाँ से बीच से होकर के भी जा रही है, ठीक है। अब जा तो काफी सारी रही है ना, लेकिन ये मैं इंपॉर्टेंट लाइन बता रहा हूँ, जैसे मैंने आपको वो बताई, ये जो पूर्व से होकर के गई है। अच्छा एक चीज और, ये दो तीनों ही रेखाएँ ईस्ट वाली हैं। ईस्ट वाला समझ गए, एक से लेकर के 179 ईस्ट, तो भारत इधर है, उधर नहीं है, पश्चिमी गोलार्ध में नहीं है। ये वाली जो है, जो गुजरात से होकर के जा रही है, ये है अड़सठ डिग्री सात मिनट। ये बीच वाली जो है, ये है साढ़े बयासी डिग्री ईस्ट लगाऊँगा, हर एक के साथ ईस्ट लगाऊँगा, ईस्ट ईस्ट। और ये है, ये वाली जो जा रही है सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट ईस्ट लगाऊँगा। ये भारत का देशांतरीय और अक्षांशीय विस्तार है। यानी अक्षांश का मतलब हो गया ऐसी वाली रेखा, देशांतर का मतलब हो गया ऐसी वाली रेखा। ये मैंने साढ़े बयासी इसलिए लिखी है, ये भारत के बिल्कुल मध्य से होकर के जाती है।
और इसी के आधार पर आपका जो टाइम है, इंडिया का जो टाइम है, वो इसी देशांतर रेखा से ही निर्धारित होता है। इसीलिए इस वाली रेखा का नाम होता है भारतीय मानक समय रेखा, यानी इंडियन स्टैंडर्ड टाइमलाइन। भारतीय मानक समय रेखा इसे कहते हैं इंडियन स्टैंडर्ड टाइमलाइन, साढ़े बयासी डिग्री। अभी बहुत बेसिक सी बातें हैं। मैंने आपको एक बात बताई, अक्षांश रेखा क्या होती है, देशांतर रेखा क्या होती है, और फिर मैंने आपको बताया कि भारत का विस्तार किस अक्षांश से लेकर किस अक्षांश तक है। तो नॉर्थ टू नॉर्थ है, किस देशांतर से लेकर के किस देशांतर तक है, ईस्ट टू ईस्ट है। यानी अगर आप देशांतर के अनुरूप देखें तो हम कौन से गोलार्ध में हैं, पूर्वी गोलार्ध में। और अगर आप अक्षांश के आधार पर देखें तो हम कौन से गोलार्ध में हैं, उत्तरी गोलार्ध में। यह बात मैं आपको विस्तार से समझाता हूं। देखिए, यह पृथ्वी है, हमने एक रेखा खींच दी ज़ीरो डिग्री वाली, इससे ऊपर वाला उत्तरी है। यहां हमने एक रेखा खींच दी ज़ीरो डिग्री वाली, इसके पीछे वाली होगी वन एट्टी डिग्री ये। तो इस तरीके से जब हमने अक्षांश रेखा खींची तो दो गोलार्ध बन गए, जब हमने ज़ीरो वाली और वन एट्टी वाली खींची तो भी दो गोलार्ध बन गए। इससे इधर वाला वेस्ट होगा, इससे इधर वाले ईस्ट होंगे, इससे ऊपर वाले नॉर्थ होगा, इससे ऊपर वाला नॉर्थ होगा, इससे नीचे वाला साउथ होगा, इससे नीचे वाला साउथ होगा। यानी हमारी पृथ्वी पर कुल कितने गोलार्ध होंगे? ठीक है, चार प्रकार के होंगे। इन्हें मैं गोलार्ध ना कहूं, मैं गोलार्ध का भी आधा कहूं। ठीक है, चार भाग हो गए ना, एक ये वाला, एक ये वाला, एक ये वाला और एक ये वाला। ये कैसे हो गए पीस? एक तरबूज के आप चार पीस कर दो, पहले दो करो, उत्तरी और दक्षिणी, फिर इस आधे वाले के दो और करो, ये ये वाला ईस्ट, ये वाला वेस्ट। अगर हम अपनी बात करें कि हम कहां पर हैं, तो हमें पता है हम हैं, पहली बात अक्षांश की बात करें तो हम नॉर्थ में हैं, यानी आठ डिग्री चार मिनट और सैंतीस डिग्री छह मिनट यहां पर हैं बीच में। और अब बात करते हैं हम देशांतर में, तो हम पूर्व में हैं, क्योंकि भाई यहां पर भी तो आठ डिग्री चार मिनट बनेगा, ये भी तो है। लेकिन हमें देशांतर के आधार पर अगर हम देखें तो हम पूर्व वाले में हैं। पूर्व वाले में किधर हमें पता है अड़सठ डिग्री साठ मिनट और सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट, यानी भारत कहां पर है? भारत यहां पर है। ये भारत की लोकेशन है। भारत की लोकेशन नहीं, आप भारत के किसी भी शहर की लोकेशन को देख सकते हैं, कोई सा भी। आप जहां पर बैठे हुए हैं, आप यहां की अक्षांशीय लोकेशन निकाल लीजिए, क्या निकल करके आ रही है, वो भी निकल करके आ जाएगी बड़ी आराम से।
तो ये भारत की अक्षांशीय और देशांतरीय स्थिति है, लेकिन इस स्थिति को जानने के लिए मुझे यह समझाना ज़रूरी था कि अक्षांश रेखाएँ क्या होती हैं और देशांतर रेखाएँ क्या होती हैं। ठीक है, अभी मन में कुछ क्वेश्चंस उठ रहे होंगे, उन क्वेश्चंस को ले लेता हूँ, ठीक है, फिर उसके बाद आगे हम लोग बात करेंगे, ठीक है।